दोस्तों, हर एक वीडियो में हम आपको बताता रहता हूँ कि reliance जो है ये बिगेस्ट कंपनी है, ज़्यादा देर तक ये डाउन सर्किट में नहीं रह सकता है, ठीक है। ये आप ग्रोथ पकड़ेगा ही पकड़ेगा। तो हमने शुक्रवार को आपको बताया था, जब मार्केट क्लोज हुआ था उसके बीच सैटरडे एंड संडे दो दिन गया था, तो दो दिन के बाद हमने बोला था कि मंडे को ये मार्केट जो है हंड्रेड परसेंट ऊपर की तरफ जाएगा, ग्रोथ पकड़ेगा। तो आज डेफिनेटली यहाँ पर देख सकते हो आज का मार्केट क्या है और यहाँ पर प्रॉफिट क्या है, यहाँ पर ग्रोथ लेवल क्या है। आज के मार्केट यहाँ पर सिंपल आप देख सकते हो। हालांकि पाँच दिन की बात करें तो पाँच दिन में देख सकते हैं यहाँ पर पाँच दिन में काफ़ी ज़्यादा गिरावट आया था। जब फ्राइडे था, यहाँ पर जब फ्राइडे था, ये देखिए डाउन सर्किट, यहाँ पर हमने बताया था कि ये जो मार्केट है ये रिकवर करेगा, फिर से आप ग्रोथ में पकड़ेगा, ठीक है। डाउन सर्किट में ज़्यादातर नहीं रह सकते हैं क्योंकि ये reliance कंपनी है, बिगेस्ट कंपनी है, ये पटरी पर लाने की कोशिश करेगा क्योंकि हर कंपनी चाहता है कि हमारा कंपनी आगे दौड़े, ऊपर की तरफ जाए। कोई भी कंपनी नहीं चाहेगा कि हमारा कंपनी नीचे की तरफ जाए, ओके। तो डेफिनेटली यहाँ पर हम शुक्रवार को ही बता दिया था कि ये आप ग्रोथ में जाएगा, हंड्रेड परसेंट आपको बता रहा हूँ कि मंडे को ये ग्रोथ पकड़ेगा। तो ये आप देख सकते हैं ग्रोथ पकड़ा है, ठीक है। तो आज के डेट में अगर बात करें, देखिए पहले हम एक मंथ की बात कर लेते हैं। एक मंथ में हम अगर देखें, पहला पहला महीना से ही ये डाउन ग्रोथ में दिखाई पड़ रहा था, जो कि काफ़ी ज़्यादा टेंशन में पड़ गया था जो इन्वेस्टर है, लॉन्ग इन्वेस्टर, ठीक है। और यहाँ पर एक महीने से यहाँ पर लगातार डाउन सर्किट, लगातार डाउन होता होता जा रहा था, ठीक है। तो इसी वजह से काफ़ी इन्वेस्टर जो है वो टेंशन में आ गया था। लेकिन अगर आप हमारे वीडियो देखते हो तो सटीक इन्फॉर्मेशन आपको दिया जाएगा और सटीक इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगा, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, एक दिन की बात करें तो यहाँ पर डेफिनेटली आज का मार्केट अगर देखोगे तो यहाँ पर डेफिनेटली यहाँ पर ग्रोथ लेवल आप देख सकते हो कितना ज़्यादा ग्रोथ लेवल पकड़ा है। कल के हिसाब से आज का जो मार्केट है वो रिकवर कर रहा है। यहाँ पर ओपन के वक्त कितना प्राइस था, देखिए यहाँ पर ओपन के वक्त यहाँ पर दिखाने की कोशिश करेंगे बारह पॉइंट सिक्स सिक्सटी फाइव, ठीक है। और यहाँ पर हाई गया था बारह पॉइंट सिक्सटी फाइव और यहाँ पर लो गया था। मार्केट जब ओपन हुआ था, मार्केट ओपन होते ही यहाँ पर डाउन सर्किट देखने को मिल गया था। ये देखिए डाउन सर्किट कितना गया था, बारह पॉइंट जीरो फाइव। तो आज के डेट में भी लोग डर खा गया था कि आज के फिर से ये डाउन ग्रोथ में जा सकता है, फिर से डाउन डाउन सर्किट में जा सकता है। लेकिन हमारा वीडियो अगर देखते हो तो आपको डेफिनेटली समझ में आ गया होगा कि आज आज के डेट में भी ये आप ग्रोथ पकड़ेगा। reliance पावर सेक्टर जो है ये ग्रोथ के साथ आगे बढ़ेगा। यहाँ पर मार्केट कैप्चर भी अच्छा खासा है, देख सकते हो। तो यहाँ पर आज के डेट में हम अभी बात करेंगे कि ये जो लेवल है, ये जो ग्रोथ लेवल है, ये आज के क्लोज के पहले तक कितना जा सकता है, ये जो ग्रोथ है इसका ग्रोथ कितना जा सकता है। तो यहाँ पर हम बताने की कोशिश करेंगे ग्रोथ लेवल जो है अभी देखिए यहाँ कितना प्राइस है इसका, यहाँ पर प्राइस आप देख सकते हो बारह पॉइंट फाइव जीरो, तो ये डेफिनेटली आज बढ़ सकता है, ठीक है ना। आज यहाँ पर तेरह भी जा सकता है या फिर तेरह प्लस भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर डेफिनेटली आपको सोचना है कि हमें क्या करना चाहिए, हमें अभी यहाँ पर होल्ड बनाए रखना है या फिर सेल कर देना चाहिए। अगला पाँच दिन या फिर एक महीना की बात करो तो एक महीने से लोग डर गया था, पाँच दिन बात करो तो यहाँ पर भी देखिए काफ़ी ज़्यादा डाउन सर्किट, एक महीना से डाउन सर्किट गिरते गिरते आज बहुत ही मतलब नुकसान हुआ था जो इन्वेस्टर है, लॉन्ग इन्वेस्टर है। तो आज के डेट से देखिए कल से ये रिकवर करने स्टार्ट कर दिया था, ठीक है। फिर से ये डाउन जा रहा है, तो यहाँ पर देख पा रहे हो ये डाउन सर्किट जा रहा है, लेकिन आज डाउन और आप दोनों ही होगा, आज एकदम भी डाउन नहीं जाएगा मेरा हिसाब से कह रहा हूँ। ये फिर से आप ग्रोथ पकड़ेगा और आज के लेवल अच्छा खासा रह सकता है। हमने पहले ही आपको बोला कि आज तेरह या फिर तेरह प्लस जा सकता है, जाने का चांस है। लेकिन आपको डेफिनेटली यहाँ पर आ, सोचना है कि क्योंकि आप ही इन्वेस्ट करते हो तो आपको भी सोचना है, आपको यहाँ पर एट्टी परसेंट सोचना है और हम यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट बता सकते हैं कि आज का मार्केट क्या रहने वाला है, ठीक है। तो आज का मार्केट थोड़ा सा हाई लेवल पकड़ेगा ही, क्योंकि आ, आप देखोगे तो एक महीना से यहाँ पर डाउन सर्किट गिर, गिर रहा है। पाँच दिन की बात करें तो पाँच दिन में काफ़ी ज़्यादा डाउन ग्रोथ दिखाई पड़ेगा और कल से ये डाउन आप ग्रोथ पकड़ा है, तो ये डेफिनेटली आप ऊपर की तरफ जाएगा। डाउन सर्किट थोड़ा कम ही देखने को मिलेगा, ऐसा नहीं कि नहीं मिलेगा, ऐसा नहीं, डाउन सर्किट तो देखने को मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन आप सर्किट ज़्यादा मिल सकता है। तो इस तरह से आप अगर यहाँ पर इन्वेस्ट करना चाहते हो तो आज के दिन इन्वेस्ट कर सकते हो, लेकिन आपको यहाँ पर सोच समझ के इन्वेस्ट करना चाहिए। देखिए आज के लेवल में जो यहाँ पर इन्वेस्ट किया था, जब मार्केट डाउन हो गया था, यहाँ पर इन्वेस्ट किया था, तो उसको आज के डेट में प्रॉफिट अच्छा खासा मिल रहा है अभी, ठीक है, आगे जाकर भी मिल सकता है। अब नीचे देखिए कंपेयर की बात कर लेंगे, क्योंकि काफ़ी सारा कंपनी पावर सेक्टर का है जो अभी ग्रोथ पकड़ा है, ठीक है ना। तो मार्केट जो है थोड़ा सा यहाँ पर रिकवर कर रहा है हर एक कंपनी, ठीक है। तो चलिए कंपेयर की बात कर लें तो कंपेयर में यहाँ पर देख सकते हैं reliance इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो यहाँ पर देखिए ग्रोथ लेवल इसका कितना है, थ्री पॉइंट नाइन्टी फाइव परसेंट, जो कि अच्छा खासा ग्रोथ लेवल यहाँ पर पकड़ लिया है reliance. और यहाँ पर टाटा power कंपनी की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं कल का डेट में दस से ग्यारह बजे तक ये डाउन मार्केट आप में जा रहा था, लेकिन क्लोज के टाइम में ये डाउन चला गया था, ठीक है। तो आज के देखिए अभी दस दस बज रहा है, तो यहाँ पर देख सकते हैं ग्रोथ लेवल इसका उतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी ग्रोथ लेवल दे रहा है zero point fifty three percent ये अप डाउन हो रहा है। तो यहाँ पर टाटा power ग्रोथ लेवल पकड़ सकता है आज के डेट में। और यहाँ पर reliance कैपिटल लिमिटेड की बात करें तो यहाँ पर देखिए अच्छा खासा प्रॉफिट दे रहा है, अच्छा खासा ग्रोथ पे दिखाई पड़ रहा है। यहाँ पर reliance कम्युनिकेशन की बात करें तो ये भी देखिए अच्छा खासा प्रॉफिट दे रहा है, four point three five percent growth level के साथ आगे बढ़ रहा है। यहाँ पर सुजलॉन एनर्जी एलटीडी की बात करें तो ये आ, हमें ज़्यादा नहीं लगा। डेफिनेटली यहाँ पर आप देख सकते हो मार्केट आज के डेट में भी ये गिरावट दिखाई पड़ रहा है, zero point sixty eight percent के साथ गिरावट दिखाई पड़ रहा है। कल की डेट में थोड़ा सा ये इंक्रीज पॉइंट लिया था और फ्राइडे, फ्राइडे को जब reliance कंपनी भी डाउन सर्किट में था तो ये जो कंपनी है सुजलॉन ये आप ग्रोथ में दिखाई पड़ रहा था, लेकिन आज के डेट में देख सकते हो अप डाउन कर रहा है तो यहाँ पर डाउन सर्किट दिखाई पड़ रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों आज के डेट में हम आपको बताना चाहूँगा यही कि आज ये मार्केट रिकवर कर सकता है, ये थोड़ा सा और आगे बढ़ सकता है। आज के डेट में ये तेरह जा सकता है या फिर तेरह प्लस भी हो सकता है। तो यहाँ पर डेफिनेटली आपको, आप अगर इन्वेस्ट करना चाहते हो तो यहाँ पर डेफिनेटली आपको सोचना है कि हमें क्या करना चाहिए। और जो लॉन्ग इन्वेस्टर है उसको तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर अगर सिक्स मंथ की बात करें तो सिक्स मंथ में देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ लेवल दिखाई पड़ रहा है और वन ईयर पहला एक साल में ग्रोथ यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है। पाँच साल का यहाँ पर कोई भी ग्रोथ दिखाई पर नहीं पड़ रहा है, काफ़ी ज़्यादा डाउन सर्किट दिखाई पड़ रहा है। मैक्स की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा डाउन सर्किट में दिखा रहा है। तो लॉन्ग सर्किट में ये देखिए ये क्या दिखा रहा है, तो आपको डेफिनेटली यहाँ पर सोच समझ के आ, करना है, ठीक है ना। तो आज के आज से मतलब कल से ही यहाँ पर आप सर्किट दिखाई पड़ रहा है, ग्रोथ के साथ आगे बढ़ रहा है। तो डेफिनेटली आज जो डे क्या है वो यहाँ पर इन्वेस्ट करने से पहले थोड़ा सोच समझ के इन्वेस्ट करिएगा और डेफिनेटली आपको ही समझना है, आप समझ सोच खुद सोच सकते हो कि यहाँ पर अभी क्या करना चाहिए, ठीक है ना। तो आज के पूरा लेवल हम बताए हैं और आज के वीडियो यहीं खत्म करते हैं। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना। Thank you very much video देखने के लिए।